हेलो दोस्तों, Gudia Little Garden में आप सभी का स्वागत है। आज मैं इस वीडियो में दिखाने वाली हूँ जैसे कि कौन से कलर के गुलदाउदी की कटिंग लगानी है या फिर हाइब्रिड या देसी वाले या फिर नर्सरी से कब लाना है। तो प्लीज़ वीडियो आप पूरा देखिएगा। अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके जाइएगा बेल आइकन के साथ मेरी हर आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुँचे। और ये वीडियो बहुत हेल्पफुल है आपके लिए। अगर अभी आप ये वीडियो देखेंगे तो आपके बहुत ही काम आने वाले हैं। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो आप देख सकते हो मेरी ये पुरानी मिट्टी है, मेरे पॉट्स में थे, इसमें बालू और मिट्टी, गोबर की खाद है, पर बहुत पहले से गोबर की खाद मिली हुई है तो उससे कोई प्रॉब्लम नहीं है। आप चाहो तो सिर्फ सैंड में भी लगा सकते हो। और मेरे देखिए वेस्ट मटेरियल बोतल है और ये पॉली बैग जो हम नर्सरी से जब पौधे खरीद के लाते हैं तो पौधे तो शिफ्ट कर देते हैं, पर मैं ये पॉली बैग फेंकती नहीं कभी भी। अगर आपके पास बोतल से उसमें भी आप लगा सकते हैं। तो आप ये देखिए, इसे गुलदाउदी भी बोलते हैं, चंद्रमलिका भी बोला जाता है और सेवंती भी बोलते हैं, बहुत सारे नामों से जाना जाता है। और अब हम इसकी कटिंग लगाने वाले हैं, जैसे कि हेल्दी हेल्दी ब्रांच हम कट कर लेंगे ऊपर की टिप, और जितने भी पत्ते हैं हटा देंगे, ऊपर की पत्तियाँ छोड़ देंगे। और यहाँ नोड एरिया जो होते हैं हमारे पत्ते के पास, तो वो दो तीन नोड एरिया मिट्टी के अंदर दबा देंगे तो बहुत ही जल्दी इनमें जड़ बनने लगते हैं, जैसे कि पंद्रह बीस दिन में बन जाएंगे। और जितनी भी कटिंग है लगाने के बाद आपको थोड़ी ऐसी जगह रखना है जहाँ छाया हो। तो दोस्तों अभी आप लगा सकते हैं, बहुत सारे लोग जो होते हैं वो तो मई जून में लगा चुके हैं, अभी तो जुलाई चल रही है, तो जल्दी से फटाफट आप इसकी कटिंग लगा सकते हो। ये मेरे देसी वाले हैं, अगर आपके पास हाइब्रिड भी हैं तो आप लगा सकते हैं। जैसे कि ये तो परमानेंट प्लांट है, आप सभी को पता है, इसमें सिर्फ ठंड के दिन में फूल होते हैं। और अगर हम अभी इसकी कटिंग लगाएंगे तो जैसे हमारे प्लांट बहुत हेल्दी हो जाएंगे और घने भी हो जाएंगे। हमें इसकी कटिंग अभी लगाएंगे तो एक महीने बाद या फिर बीस दिन बाद हम इसे दूसरी पॉट में शिफ्ट करेंगे, उसको पिंचिंग करके हम घना बना सकते हैं और ज़्यादा फूल भी ले सकते हैं। तो इसलिए हमें अभी मई जून में कटिंग लगानी चाहिए, क्योंकि अभी बरसात स्टार्ट हो चुकी है और इनकी ग्रोथ भी बहुत ही अच्छे होने वाले हैं। जैसे कि आपके पास अगर छोटी सी भी कटिंग कहीं से भी मिलती है या फिर आप अगर रखे हैं पिछले साल के तो आप उसे लगा सकते हो। और ये देखिए बहुत ही इजीली ग्रो हो जाते हैं। और ये मेरे रेड कलर के इसमें फ्लावर आते हैं गुलदाउदी, और मेरे पास येलो और पिंक थे, शायद वो नहीं बचे, ख़राब हो गए, क्योंकि बारिश में भी इसकी पौधे हैं ख़राब हो जाते हैं, तो हमें बहुत सावधानी से बचा के रखना पड़ता है। कटिंग हो या फिर पौधे हो, मदर प्लांट हो, जो भी हो।
आपके पास अगर मदर प्लांट है तो आप उसमें से कटिंग लेकर लगा लीजिए, बहुत आसानी से लग जाएँगे। और इसके बहुत सारे वैरायटी आते हैं, बहुत सारे कलर के रहते हैं। देसी हाइब्रिड अगर आपके पास नहीं है तो आप नर्सरी से भी अभी इनके छोटे-छोटे पौधे मिलेंगे, आप लाकर और घना बना सकते हैं। अभी नर्सरी में मिलेंगे या फिर कहीं-कहीं मिलेंगे, कहीं-कहीं नहीं भी मिलेंगे, तो आपको नर्सरी जाने के बाद ही पता चलेगा। और इसको केयर कैसे करना है वो सब वीडियो पे मैं बताती रहूँगी, कैसे ध्यान रखना है, तो प्लीज़ आप सब्सक्राइब करके ही जाइएगा। और इसको सिर्फ आप बालू में भी लगा सकते हैं, जो रेत होते हैं उसमें, उसमें भी बहुत जल्दी इनमें जड़ बनने लगते हैं। जैसे कि पंद्रह बीस दिन में ही इसके रिजल्ट बहुत ही बेस्ट आते हैं। तो इसमें बालू का मात्रा ज़्यादा है इस मिट्टी में, तो इसलिए मैं मिट्टी और बालू में मिलाकर लगा रही हूँ। और हमें हमेशा पानी नहीं देना है, जब इसकी मिट्टी सूख जाए तब हमें पानी देना है, नहीं तो इनकी जो कटिंग है वो सड़ जाएँगे, गल जाएँगे, ख़राब हो जाएँगे। और बारिश से भी बचाना है दोस्तों, जैसे कि कंटिन्यू हमारे यहाँ पे बारिश हो रही है, अगर हो रही है आपके यहाँ पे भी तो छुपा कर रखना है इस कटिंग को, जैसे ऐसी जगह पे रखें जो पानी इस पौधे में ना गिरे, नहीं तो फिर हमारे जो कटिंग लगाए हैं वो सारे ही ख़राब हो जाएँगे। तो आपको, आपको इन सब चीज़ों का ध्यान रखना है। और धूप में भी रखें, जैसे कि आधे घंटे सुबह की धूप जो होती है वो उतनी कड़ी नहीं होती, वहाँ पर आप रखें तो आपकी कटिंग बहुत अच्छी तरह से लग जाएँगे। और आप देख सकते हैं इसमें मैंने बहुत सारी कटिंग लगा चुकी हूँ। और हर पाँच दिन में आप नीम ऑयल का स्प्रे भी करें तो आपके कटिंग में फंगस भी नहीं लगेंगे और बहुत जल्दी ग्रो हो जाएँगे। दस पंद्रह दिन में भी आप नीम ऑयल का स्प्रे करें ज़रूर, मिनी बल्ब भी नहीं लगेंगे, कोई भी कीड़े मकोड़े इसमें नहीं लगेंगे और कटिंग भी लग जाएँगे। तो दोस्तों वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं, तब तक के लिए बाय। और प्लीज़ लाइक करके जाइएगा। बहुत बहुत धन्यवाद।